To get more such videos on law, do subscribe our channel Logical Guruji and hit the bell icon for notification and update. इसके रिपेडिली पूछ रहे थे तो इसके लिए मैंने एक वीडियो रिकॉर्ड आज की आए, that how to plan the studies in last two months, बिल्कुल जई, एक वीडियो मैंने अप्रोड किया था, January मैंने में बताया था कि जून एटाइम के लिए plan of action के आ रहेगा, five months का, January चला गया, February चला गया, March भी हो क्योंकि उन्होंने 50% कोर्स पढ़ा हुआ है, पढ़के एक्जाम भी दे चुके, तो दे नो की paper कैसे आने वाला है, और कैसे behave करना है, सेंटर में सब कुछ समझ में आ चुका होगा, जो पहली बार देर उनके लिए थोड़ा अलग हो सकता है, जो job कर रहे हैं उनकी लिए ल एक के लिए बनाओं तो मुश्किल हो जाएगा, इसलिए मैं रैंडम ली पढ़ाई के प्लान के बारें बात करूँगा, कि प्लान कैसे करना है, आज है 2 अप्ल, तो आज से लिए कि हमारे बास दो मेने हैं, तकरीबन 55 या 60 दिन है, 55 दिन में इसलिए बुल रहा हूँ, मैं इसलिए बए बात है, नार्मली क्या होते है, डिसंबर एक्जाम में बहुत तकलिव होती है, दिवाली भी आ रही है, दशरा भी आ रहा है, दुरगा महिया भी आ रही है, गैणिजबैगवान भी सबको तब ही आना होता है, और ये थोड़ा सीजन अच्छा है, अप्ल का है में नॉर्मली शादी भी कोई बरबाद नहीं होता है और कोई नॉर्मली तेवार भी नहीं आता है तो आप पूरा डिडिकेशन दे सकते हैं फिर भी मैं फाइट इंडेस अटा देता हूं तो आपके पास 50 देज है ऐसा मैं मानता हूं ठीक है ना जो बिल्कुल सही है तो पच और स्प्रिशन पहले दोथी ले लेता है पहले तो वी हम अशे देस 50 देस टीक कैप पहली चीज हमारे पास 50 दिन है अब धयां देंगे बच्चो क्या करना है तीक है आज का वीडियो चलागया मैने बोला ता अ आज के तारीक सॉरी चली गई आज दो तारीक है और आज का जब तक आप देखेंगे शायद वो चला गया होगा, कई लोग तो बाद में भी देखेंगे, बट 2nd April तक के तो मैं गिंता नहीं हूँ, तो आपके पास है April मैने में 28 देज, ठीक है, आप रोच तो अलग लग रहेंगे, April का और May, जिसमें कि मैं अगें 31 नहीं पकरता, हम बैक, ठीक है, बैक से शुरू करते हैं हम लोग, ठीक है, 31 में, 30 में, 29 में, ये तो छोड़ दो आप, ये किस के लिए रहेगा, ये रहेगा आपके जो फर्स्ट को पेपर है, अगर आप टैक्स या कॉस्ट दे रहे हो, ग्रूप बन तो, या अगर आप CS प्रोफेशनल मे है, तो ग्रूप बन जो आपका कॉंबो है, पूरा, ग्रूप बन के तीन सब्जेक्स है न, आपके, वो तीनों के पढ़ाई के लिए आपको वो तीन दिन छोण ड़े है, तो मैं 28 से गिनूंगा, ठीक है, अब 28, 27, 26, 25, 24, 23, ऐसे करके मैं थोड़ा लिग लेता हूँ या प 6, 5, 4, 4, 3, 2, 1, राइट, आप उसमें से यह में के बात कर रहा हूँ, ठीक है, पहले में, यह पहले में के बात करता हूँ, तो आप धान रखेंगे अच्छे से, मैं जो बता रहा हूँ, आप यह तीन दिन दो छोड़ दिये, इस पर राउट ही नहीं आ रहा है, वन बावन दो, तीन, यह चार, ठीक है, यह ऐसा, यह और यह, ऐसा है कि आप साथ पेपर को डिवाइड कर लो 28 से, आपके मिल जाएंगे 4 देच, समझ में रहा हूँ, अच्छे से में क्या बोला, बहुत बेसिक बात कर रहा हूँ, जिनके पास ग्रुप यह है, एक्जिकेटिव दे र कर लो, डिवाइड बाइड नाइन कर लो, अगर आप तीनो ग्रुप दे रहा हूँ, तो यह फ्री देज इच, तो ऐसे डेज वैरी होंगे, आप अपने आप से किसको दिमाग लगा के कर लीजीगा, और आपको पड़ाई कर नहीं इसमें, में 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 में, और जो ए से कर लिजे रसे करका है, तक 2 आप टू चारे डिवाइड बार 4 करेंगे, तो टुटी डिवाइड बार 4 गरेंगे, तो 20 डिवाइड बा फू इस्वेर गरो पड़ाई कर नाजक ट सकते होंगे, मतलब जैसे यहाओ पर केमपौन ओ, कमपन ओ, तीक है, टैक्स, टैक्स, कуск, कोस्ट ऐसे करके रिपीट हो सकता आपका टीकि ना ECL, ECL ऐसे करकर कि आप मल्टिपल टेम्स पढ़ाई कर सकते हो कब आप मैंने में जिंगा ग्रूप एक ही है वैसी जिंगा एक ही ग्रूप है ग्रूप टूवाला उससे पर तीनी सब्जेक्ट विचारो तीनी सब्जेक्ट ह यार 27 दिन डिए वाट वैं थी सब्जेक्स यूगेट 9 डेस इच वह भी रिविचन के लिए और मैं अप्रिल में आये नहीं अप्रिल में तब को पढ़ना है मतलब यह जो मैं प्लान बना रहा हूं ऐसा भी हो सकता है कि इसमें वह बंदा भी पास हो सकता है जिसने अभी तक दिवाइड करने अलोकेट करने तो मैं बात वापस बता रहा हूं हम लों बात कर रहे हैं फॉर्णेशन के बारे में नहीं एक्जेक्टिव में तीन पॉसिबिलिटी हो सकती है सिफ ग्रूप बन सिफ ग्रूप टू और बोद ग्रूप और प्रोफेश्चल में भी तीन से च हो सकता है जिसे कोई बन्दा सिफ ग्रूप टू दे रहा है या ग्रूप थी दे रहा है प्रोफेश्चनल का तो उसके तो पहले छे दिन पर ही नहीं है तो वह प्लान टामिटेबल उसको और बोनस मिल जाएगा वह उसकी मर्जी है अभी मैं जनरल केडेगरी में बात कवर क टैसल को टैसल है तैसल क्या हो कि करना सिंफ 10 samo को या टीयू मृंत है करना है वापस लगी करना है आपको डबल डबल वाइस करना है मैं रिजीग के बात कर रहा हूं यह वीडियो करते समय बाकें कर अब एक मैं एक हैजम्शन क है तो आपो थुड़ा भॉत बद भी आता है जाते हो अपका तो you can start you can start from today also but धान रखिएगा आपको divide करना है subject को आपको divide करना है topic को आपको समझना है ठीक है scanner आप यूज कर सकते हो अगर आप scanner चाहते हो तो you can always refer scanner की exam में paper concept pattern से आया है scanner पर blind believe नहीं करेंगे क्योंकि scanner में से वही आता है जो exam में आच चुका है it's not a guarantee for future तो उसको skip मत करना ठीक है मैंने कई सारे वीडियो दिए हुए है जैसे कि आप एक वीडियो आप देखोंगे उपर में आपको एक notification बार मिलेगा जिसमें आप देख सकते हूं कि एक वीडियो चलेगा main important chapters of company law वह आप एक बात देख लीजी वीडियो तो आप उसमें से भी मिलेगा company law में यह cmsl में मैं अपनी बात कर रहा हूं बाकि tax cost ecl a account से बहुत कुछ है ठीक है तो अलग-अलग topics को आपको कवार करते हुए चलना है same go for if you go for professional level तो आपको ऐसी करना है अगर आप करेंगे सब subject को properly equal marks में equal time में duration में तो आपका success होना possibility है और अधर नहीं हुआ तो फिर थोड़े मुश्किल पेश आ सकती है अगर आप वह चीज़े नहीं करें तो ठीक है ना क्योंकि दिक्कत ही आ सकती है कि अगर आपका पूरा course भी cover नहीं हुआ है till में तो आप examet देने ज काल करता हमारे हाथ में है राइट तो गाइस दिस वास a simple tip जो मैं आपको देना चाहता था कि कैसे आप अपने exam को अभी भी clear कर सकते हो अच्छे माक से आप 55-60 माक के तो एम करी सकते हो अगर आप पहली बार exam दे रहे हो दूसरे बार भी अगर आप exam दे रहे हो आपने पहल लाइक तो बनता है बहुत है टागे रखते है कि 1000 लाइक मिनेंगे इस वीडियो को जो बहुत बड़ी बात है बट मुझे मालूम है मुझे मालूम ही कि आप मुझे निराश नहीं करेंगी अपने फ्रेंड के साथ शेर करें जरूर से तो उनको भी मालूम पढ़ा है कि हाँ